Luis Suarez finally leaves Barcelona. मैं हंस क्यों रहा हूँ? मेरे को दुखी होना चाहिए ना as a Barcelona fan. Of course यार मैं दुखी हूँ अंदर से, बुरा लग रहा है, लेकिन बंदे को भी बुरा लग रहा है, ठीक है। Luis Suarez भी हमने कल लाइव सेशन में वीडियो देखी, he was crying. आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी he was crying. तो ऐसा बार्सिलोना फ़ैन मेरे को कैसा लग रहा है? बुरा लग रहा है, मेरे को भी बुरा लग रहा है, आपको भी बुरा लगना चाहिए, because बंदा अपने आप में लेजेंड है भाई, है ना। Um, क्यों Luis Suarez को इतना बुरा लग रहा है? क्योंकि ये क्लब जो है उसने इसको तब एक्सेप्ट किया जब दुनिया में इसको कोई नहीं एक्सेप्ट कर रहा था। पूरे फुटबॉल कम्युनिटी इसको गाली दे रही थी, काटने वाला इंसिडेंट हुआ था। उसके बाद एफसी बार्सिलोना इसके ऊपर ट्रस्ट करी, इसको लेके आई। और ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है कि Luis Suarez ने सब कुछ नहीं दिया, Luis Suarez ने भी सब कुछ दिया और मेरे ख्याल से अपने, अपने औकात से ज़्यादा दे दी इस क्लब को। भाई बंदे ने कितने सारे गोल्स मारे हैं। रोनाल्डो मेसी के एरा में बंदा गोल्डन बूट लेके आता है, वो भी दो बार, एक बार नहीं दो बार। तो बात तो थी बंदे में, एम एस एन ट्रियो का सुपर, मतलब सुपरस्टार बनता है, बंदे में बात तो थी। बट मैं आज यहाँ पे सुआरेस के जाने से रोने नहीं वाला हूँ, यहाँ मैं रोने नहीं आया हूँ, यहाँ मैं बुद्धिमानी की बात करने वाला हूँ कि क्या बार्सिलोना के लिए ये सुआरेस का जाना सही है कि नहीं है, साथ ही साथ क्या मैड्रिड के लिए उसका आना सही है कि नहीं है, इस चीज़ पे अपन चर्चा करने वाले हैं। अगर आपको मेरा Luis Suarez का जाने पे रोना देखना है तो यहाँ पे आपको लिंक आ रहा होगा, वीडियो का कार्ड आ रहा होगा, आप जाके देख सकते हैं। ऐसा बार्सिलोना फ़ैन मैंने वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें डिस्कस करी है, how he gave everything to our club और क्या मायने रखता है वो मेरे लिए ऐसा पर्सन, ऐसा प्लेयर। तो उस चीज़ के लिए आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं। लेकिन आज वो बात नहीं होने वाली, आज मैं रोने नहीं वाला हूँ, आज मैं दिमागदारी और बुद्धिमानी वाली बात कर रहा हूँ कि क्या सही और क्या गलत है। सबसे पहली बात, जितने भी प्लेयर्स का जाना हो रहा है इस सीज़न में, मेरे ख्याल से थोड़ा सा उनके लिए ही जो है वो अनजस्टिस है भाई, उनके लिए अनजस्टिस है। अनजस्टिस ऐसे है क्योंकि ये जो प्लेयर्स जा रहे हैं ना, इवान रैकिटिच हो गया, ठीक है ठीक है, हमने गाली दी रही इवान रैकिटिच को, बहुत बेकार खेल रहा था, ठीक है, इवान रैकिटिच हो गया, Luis Suarez हो गया, इन लोग यार हमारे क्लब के एक समय बहुत मेन प्लेयर थे और इन्होंने बहुत मेन मेन टाइम पे हमारा साथ दिया है, तो they deserved a very good farewell like we gave to Iniesta and Xavi. हमारा क्लब रियल मैड्रिड जैसा नहीं है कि हम फेयरवेल नहीं देना चाहते हैं भाई, कोरोना वायरस के चलते फेयरवेल नहीं मिल पा रही है, बस मैं वही चीज़ कह रहा हूँ। क्या ये मूव जो है वो सही है कि नहीं है, हम वो बात करने वाले हैं। सबसे पहली बात, मैं बार्सिलोना के लिए अगर कहूँ तो देखो सही भी है और नहीं भी है। सही कैसे है मैं ये आपको बता रहा हूँ। एक ऐसा प्लेयर, एक ऐसा स्ट्राइकर जो 33 ईयर का हो चुका है, जिसकी पेस लगभग अब ख़त्म ही हो चुकी है, हमको वो स्प्रिंट करते हुए नहीं देखता है। और आज के मॉडर्न डे फुटबॉल में जहाँ पे स्ट्राइकर्स की पेस मायने रखती है, जहाँ पे लेफ्ट बैक और राइट बैक भी तेज हो गए हैं, सेंट्रल डिफेंडर्स तक तेज हो गए हैं, तो एक स्ट्राइकर के अंदर पेस होना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है।
और ये ज़रूरत जो है वो एम्बापे जैसा प्लेयर पूरा करता है, और इसीलिए एम्बापे इतना चमक रहा है क्योंकि उसके अंदर पेस है। बट Luis Suarez अगर हम इसको अपना मेन नंबर नाइन बना के रखते जिसके अंदर पेस ख़त्म हो चुकी है, कोई काम का नहीं है। सेकेंड ऑफ ऑल, इतना ज़्यादा इसका वेज बिल था जो अब रिलीफ होगी बार्सिलोना से। एक महीने का हम Luis Suarez को दो मिलियन देते हैं, तो इस दो मिलियन, एक महीने का दो मिलियन बचने वाला है क्लब का, एक वो भी चीज़ है। बट अगर हम ये तो हो गई अच्छी बात है बार्सिलोना के लिए, ठीक है, क्या क्या अच्छी बातें थी। अगर हम बुरी बातों को पकड़े ना यार, तो Luis Suarez अपने आप में बहुत फिनोमिनल स्ट्राइकर है। आज ही बंदे के अंदर इतनी दम है कि वो बड़े बड़े क्लब्स का पसीना छुटा सकता है अपने फिनिशिंग से। उसकी फिनिशिंग इतनी कातिलाना है। बट हाँ, वो वो टच खो चुका है, वो फिनिशिंग, वो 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 पेस खो चुका है, बट वो फिनिशिंग अभी भी बंदे के अंदर है। तो he could be a really good substitute striker. आखिरी के तीस मिनट में आके बंदा आग लगा सकता था, बट केवल आखिरी के तीस मिनट को खिलाने के लिए क्या तुम उसको दस मिलियन, सॉरी दो मिलियन पर महीने का दोगे? ये मेन बात थी ना, इसीलिए Luis Suarez जा रहा है। तो हाँ, he could be a really good substitute striker, और उसकी कॉन्ट्रैक्ट को अगर हम फेरबदल कर दे, कम सैलरी देने की बात करते, तो वो स्टे कर सकता था। बाकी बंदा अपने आप में अमेजिंग प्लेयर है भाई। बंदे ने आ, क्लब की हिस्ट्री में टॉप थर्ड गोल स्कोरर है। मेसी को सबसे ज़्यादा असिस्ट शैवी इनिएस्टा से पहले Luis Suarez ने दिया है। तो he is a very good player, assist के नाम पे भी, गोल्स के भी नाम पे, तो इसका कोई डाउट नहीं है। तो हाँ, इसकी लॉस कहीं ना कहीं खलेगी, बट जो ये दे के जा रहा है ना, एक पोजीशन दे के जा रहा है, स्ट्राइकर की खाली करके जा रहा है, दो मिलियन महीने का बचाते हुए जा रहा है, वो चीज़ कहीं ना कहीं बार्सिलोना को you know अपहैंड कर सकती है किन सब सिचुएशन है। बट वो टोटली बोर्ड के ऊपर डिपेंड करेगा कि वो कैसे इस मौके का फ़ायदा उठाती है, उसके वेज का फ़ायदा उठाती है, उसके पोजीशन का फ़ायदा उठाती है। ये बात हो गई Luis Suarez की बार्सिलोना से। बट क्या atletico madrid के लिए Luis Suarez एक अच्छा स्ट्राइकर साइन हो रहा है? They are getting him for free. आज के समय में जब मार्केट में एम्बाप्पे जैसा स्ट्राइकर तुमको 100 मिलियन प्लस मिलता है, अबे तुमको Luis Suarez जैसा स्ट्राइकर भी कोई और क्लब से खरीदने जाओगे तो तुमको 30 मिलियन से कम का नहीं मिलने वाला है। ऐसे सिचुएशन में तुम Luis Suarez को एज अ फ्री ट्रांसफ़र करवा रहे हो, तो ये मैड्रिड के लिए तो भाई बोनस है ही। ठीक है, वेज देंगे उसको वो, ठीक है, कम वेज देने वाले हैं, ज़्यादा नहीं, वही नहीं, थोड़ा सा कम ही देने वाले हैं, बट फ्री में लेके आ रहे हैं, ये बात तुम नोट करो। साथ ही साथ अगर मैं atletico madrid की बात कर लूँ ना, क्या फॉर्मेशन वो लोग खिलाते हैं, वो लोग फोर फोर टू खिलाते हैं with two strikers up front. बहुत सारे मैचेस में in this season we have seen Diego Costa and Llorente playing, बहुत समय we have seen Diego Costa and Morata playing, बहुत समय we have seen Diego Costa and Joao Felix playing. और जोआओ फेलिक्स डिएगो कोस्टा को रिप्लेस करता है सब्स्टिट्यूट, ऐसा सब्स्टिट्यूट बहुत बार हमने ये चीज़ देखी है। बट अब Luis Suarez के आने के बाद यहाँ पे कैसे खेल बदल रहा है तुम देखो। डिएगो कोस्टा के अंदर उतनी फिनिशिंग वाली बात नहीं है जितनी Luis Suarez की है, ऑल दो दोनों का एज लगभग सेम है।
But Luis Suarez can be a first team striker, वो खेल सकता है 90 मिनट, उसके अंदर वैसी नहीं है। और atletico madrid की गेम की फिलॉसफी पूरी luis Suarez के लिए ही बिल्डअप है मेरे भाई। उन लोग बहुत डिफेंसिवली खेलते हैं, अटैक वटैक नहीं करते, काउंटर अटैक डालते हैं वंस इन अ वाइल, बाकी पोजीशन बना के दूसरे, अम, टीम के हाफ में बैठ के चांस क्रिएट करके गोल मारते हैं। ये है atletico madrid. आखिरी आखिरी में गोल मारेंगे, पूरे मैच में तुमको हैंग करके रखेंगे। उनके लिए ये चीज़ गलत साबित भी होती है, बट उन लोग के लिए ये चीज़ बहुत बार सही साबित हुई है। और उन सिचुएशन में luis Suarez तुमको एक बहुत प्यारा स्ट्राइकर के रूप में दिखने वाला है। Combining with Joao Felix, we have seen how well he combines with Lionel Messi. Joao Felix भी थोड़ा सा मेसी के टाइप का प्लेयर है, सो उसके साथ अच्छी कॉम्बिनेशन मिलने वाली है luis Suarez की। He will be giving assist to Joao Felix, और जोआओ फेलिक्स अगर luis Suarez को बॉल देगा तो Luis Suarez, Luis Suarez will be finishing it off, ये चीज़ पक्की है। And it will be a really good career boost for Joao Felix. Joao Felix जो है उसको luis Suarez जैसा प्लेयर जो लियोनेल मेसी के साथ खेल के आ रहा है, बार्सिलोना में इतना टाइम बिता के आया है, इतनी प्यारी finishing with great passing abilities जो हमने देखी है मेसी को वो देते हुए आया है, जोआओ फेलिक्स के लिए तो भाई ये तो मतलब सोने पे सुहागा हो गया। atletico madrid से लोरांटे अब उतना आपको खेलने को नहीं मिलेगा, मोराटा को उन लोग ऑलरेडी जुवेंटस को बेचने वाले हैं। So Luis Suarez can be a very good signing for Atletico Madrid. और यहाँ पे मैं आपको एक थोड़ी सी, अगर आप बार्सिलोना फैन हो ना, तो थोड़ा सा आपके जले में नमक छिड़कता हूँ, सुनना मेरी बात। 2013 में डेविड विला नाम का स्ट्राइकर था एफसी बार्सिलोना में, बहुत प्यारा स्ट्राइकर, बहुत प्यारा स्ट्राइकर, लेकिन एज हो गई थी, 34 का हो गया था, टाइम नहीं मिल पा रहा था खेलने का उसको। पेप गार्डियोला कहा था भाई तेरा समय आ गया है। That is the reason why he looked for an exit. और उसको कौन खरीदा? atletico madrid. 34 इयर्स का था, लेकिन बंदे ने आग लगाई थी उस सीजन। और उस सीजन कौन जीता था La Liga? Atletico Madrid. FC Barcelona को चैंपियंस लीग से कौन निकाला था? atletico madrid. और गोल किसने मारा था? डेविड विला ने। सुपर कोपा चल रहा था 2013 का, कौन हराया था तुमको? atletico madrid. और किसने गोल मारा था? David Villa. तो क्या ये चीज वापस से रिपीट होगी? Will Luis Suarez take the revenge of Bartomeu, take the revenge of Bartomeu by scoring goals against Barcelona? फिर से ये चीज रिपीट होगी क्या? देखने वाली बात होगी। बट हाँ, फॉर डियागो की टीम, जिस हिसाब की मेंटेलिटी डियागो की है, बहुत एग्रेशन वाली, जिस हिसाब की उसको प्लेयर्स पसंद है, जैसे डियागो कोस्टा हो गया, luis Suarez हो गया, चीर फाड़ करने वाले। I am really excited to see Madrid this season. Not Real Madrid, उन लोग तो पै atletico madrid. देखते हैं क्या होता है। ला लीगा भी इस सीजन बहुत तगड़ी होने वाली है, but of course Lionel Messi will surely miss Luis Suarez this season. देखते हैं क्या होता है। बाय। विस्का बारसा, जय हिंद।
Need them as this clock ticks down.
Griezmann spotted that well and intercepted. And he's blown his whistle for the last time.
All credit to everyone involved here. The game could have been called off, really. They played it, and aren't we glad they did?
Yeah, the weather was poor, but the pitch was good and the play was even better.
So how did you think Lionel Messi did in the game today, Alan?
Well, so often we think of his creative abilities, but a couple of goals here have won the match for his team.